भगवान श्री राम के जन्म की कथा तो आप सभी लोग इन सभी वीडियो को बहुत ध्यान से देखना ताकि आप भी अपने जीवन में अच्छी राह पर चल करके अपने जीवन को सफल बनाएं कौशल प्रदेश जिसकी स्थापना वैवस्वत मनू ने की थी पवित्र सर्यू नदी के तट पर स्थित है सुन्दर एवं समृधर योध्या नगरी इस प्रदेश की राजधानी है वैवस्वत मनू के वंश में अनेक शूरवीर, पराक्रमी, प्रतिभाशाली तथा यशस्वी राजा हुए जिन में से राजा दश्रत भी एक थे राजा दश्रत वेदो के मरमग्यत, धर्मप्रांग, दयालू, रंकुशल और प्रजा पालक थे उनके राज्य में प्रजा कष्टरहित सत्यनिष्थे वम इश्वर भक्त थी उनके राज्य में किसी का किसी के भी प्रतिध्वेशभाव का सर्वता अभाव था एक दिन दरपन में अपने कृष्णवर्ण केशों के मध्य एक श्वेत रंग के केश को देखकर महाराज दश्रत विचार करने लगे कि अब मेरे योवन के दिनों का अंतनिकट है और अब तक मैं निहसंतान हूँ मेरा वन्ष आगे कैसे बढ़ेगा तथा किसी उत्तराधिकारी के अभाव में राज्य का क्या होगा इस प्रकार विचार करके उन्होंने पुत्र प्राप्ति हित्व पुत्रयष्ठी यग्य करने का संकल्प किया अपने कुल गुरु वशिष्ठ जी को बुला कर उन्होंने अपना मनतव्य बताया तथा यग्य के लिए उचित विधान बताने की प्रार्थना की उनके विचारों को उचित तथा युक्ति-युक्त जानकर गुरु वशिष्ठ जी बोले हे राजन पुत्र येष्ठ ही यग्य करने से अवश्य ही आपकी मनोकामना पूर्ण होगी ऐसा मेरा विश्वास है अतहाप शीग्रत शीग्र अश्वमेद यग्य करने तथा इसके लिए एक सुन्दर श्यामकर्न अश्वच छोड़ने की व्यवस्था करें गुरू वशिष्ट की मंत्रना के अनुसार शीग्रही महराज दश्रत ने सर्यू नदी के उत्तरी तट पर सुसज्जित एवं अत्यंत मनोरम यग्यशाला का निर्मान करवाया तथा मंत्रियों और सेवकों को सारी व्यवस्था करने की आग्या देकर महराज दश्रत ने रनिवास में जाकर अपनी तीनों रानियों कोशलिया, कैके और सुमित्रा को यह शुप समाचार सुनाया महराज के वचनों को सुनकर सभी रानिया प्रसन हो गई मंत्रीगनों तथा सेवकों ने महराज की आग्यानुसार श्याम कर्ण घोगा चतुरंगिनी सेना के साथ छुडवा दिया महराज दश्रत ने देश देशांतर के मनस्वी, तपस्वी, विद्वान रिशी मुनियों तथा वेद्विग्य प्रकांट पंडितों को यग्य संपन्न कराने के लिए बुलावा भेज दिया निश्चित समय आने पर समस्त अभ्यागतों के साथ महराज दश्रत अपने गुरु वशिष्ट जी तथा अपने परम मितरंग देश के अधिपती लोभपात के जामाता रिग रिशी को लेकर यग्य मंडप में पधारे इस प्रकार महान यग्य का विदिवत शुभारम किया गया संपूर्ण वातावरन वेदों की रिचाओं के उच्चस्वर में पाठ से गूंजने तथा समिधा की सुगन से महकने लगा समस्त पंडितों, ब्राह्मनों, रिशियों आधी को यथोचित धन धान्य, गौल आधी भेट करके सादर विदा करने के साथ यग्य की समाप्ती हुई राजा दश्रत ने यग्य के प्रसाद चरा को अपने महल में ले जाकर अपनी तीनों रानियों में वित्रित कर दिया प्रसाद ग्रहन करने के परिनामस्वरू परमपिता परमात्मा की कृपा से तीनों रानियों ने गर्भधारं किया जब चैत्रम मास के शुकल पक्ष की नवमी तिथी को पुनरवसू नक्षत्र में सूर्य, मंगल शनी, रहस्पती तथा शुक्र अपने अपने उच्छ स्थानों में विराजमान थे करकलगन का उदे होते ही महाराज दशरत की बड़ी रानी कौशलया के गर्प से एक शिशु का जन्म हुआ जोकी श्यामवन, अत्यन्त तेजो में, परमकांतिवान तथा अध्भुत सौंदर्य शाली था उस शिशु को देखने वाले ठगे से रह जाते थे इसके पश्चात शुब नक्षत्रों और शुब धड़ी में महारानी कैकेई के एक तथा तीस्वी रानी सुमित्रा के दो तेजस्वी पुत्रों का जन्म हुआ संपूर्ण राज्य में आनंद मनाया जाने लगा महाराज के चार पुत्रों के जन्म के उल्लास में गंधर्व गान करने लगे और अप्सरायन रित्य करने लगी डेवता अपने विमानों में बैठ कर पुश्प वर्षा करने लगे महाराज ने उन्मुक्त हस्त से राजद्वार पर आये हुए भाट चारन तथा आशिरवाद देने वाले ब्राह्मनों और याचिकों को दान दक्षना दी पुरसकार में प्रजा जनों को धन, धान्य तथा दर्बारियों को रात्न, आभुशन तथा उपाधिया प्रदान किया गया चारों पुत्रों का नामकरन संसकार महर्शी वशिष्ट के द्वारा कराया गया तथा उनके नाम रामचंद्र, भरत, लक्ष्मन और शत्रुगन रखे गए आयू बढ़ने के साथ ही साथ रामचंद्र बुनों में भी अपने भाईयों से आगे बढ़ने तथा प्रजा में अत्यंत लोक्रिय होने लगे उनमें अत्यंत विलक्षन प्रतिभाती जिसके परिनाम स्वरू अल्पकाल में ही विसमस्त विश्यों में पारंगत हो गए उन्हें सभी प्रकार के अस्त शस्त्रों को चलाने तथा हाथी, भोडे एवं सभी प्रकार के वहनों की सवारी में उन्हें असाधारन निपुनता प्राप्त हो गई वे निरंतर माता पिता और गुरुजनों की सेवा में लगे रहते थे उनका अनुसरन शेश तीन भाये भी करते थे गुरुजनों के प्रती जितनी श्रद्धा भक्ती इन चारो भायों में थी उतना ही उनमें परस्पर प्रेम और सोहार्द भी था महाराज दश्रत का हरिदै अपने चारों पुत्रों को देख कर गर्व और आनन से भर उठता था